हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको NAS national achievement survey 2024 की तैयारी कैसे करना है वह बताएंगे। देखिए, आज इस वीडियो के माध्यम से जो आपकी नेशनल नेस की तैयारी करना है सप्ताह तेरह की, ते, सप्ताह तेरह में आपको चार विषय पे कार्य करना है। दिन बाईस प्रत्येक दिन अलग अलग है और कब कब करना है ये टाइम टेबल के आधार पे आपको बताएंगे। विषय हिंदी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान। और ये जो प्रश्न है सत्र दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए और ओलंपियाड प्रश्न बैंक के आधार पर जो टाइम टेबल बनाया गया है उस टाइम टेबल के आधार पर। तो चलिए देखते हैं टाइम टेबल क्या है और सप्ताह कौन सा रहेगा, तेरह। तो ये देखिए, नेस 2024 सर्वे हेतु छात्रों के नियमित अभ्यास की विस्तृत कार्य योजना कक्षा छठवीं छः हेतु। यहाँ पे क्रमांक दिया, कक्षा दिया, सप्ताह दिया, कालखंड, दिवसवार, विषय और ओलंपियाड प्रश्न बैंक से अभ्यास कराने हेतु प्रश्न क्रमांक। ये कक्षा दिया है छठवीं और सप्ताह कौन सा है, ये तेरहवां सप्ताह। कौन सा सप्ताह है ये, तेरहवां सप्ताह है। तेरहवां सप्ताह मीन्स कब से कब तक रहेगा ये, दिनांक तेईस से तेईस से अट्ठाईस सितंबर तक, तेईस सितंबर से अट्ठाईस सितंबर तक का है। और ये पूरा समय विभाजन दिया हुआ है। कालखंड कौन सा रहेगा, प्रथम और द्वितीय, पहला कालखंड और दूसरा कालखंड, पहले कालखंड और दूसरे कालखंड में ही यह कार्य करना है। दिन सोमवार, दिन सोमवार यानी ये आपकी तारीख क्या थी सोमवार को, तेईस तारीख का काम था ये, तेईस तारीख है ये। इसमें क्या करना है, हिंदी पे कार्य करना है। और हिंदी के पद्यांश पद्यांश दिया है चार सौ चौंसठ के प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक और फिर पद्यांश चार सौ उनहत्तर प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक। तो ये हिंदी विषय के लिए थे, इसके पाँच पाँच दस प्रश्न दिए हिंदी में। इसी प्रकार मंगलवार और बुधवार विषय कौन सा रहेगा, गणित रहेगा। और इसमें आपको कक्षा चौथी का प्रश्न क्रमांक छियासठ और उन्यासी और कक्षा पांचवी के प्रश्न क्रमांक कौन से रहेंगे, अठारह, छत्तीस, चौंसठ, अठहत्तर, छियासी, चौरानवे, एक सौ बारह। कक्षा छठवीं का प्रश्न क्रमांक चालीस रहेगा। और ये सब प्रश्न कहाँ से देखना है आपको, ओलंपियाड प्रश्न बैंक से। ओलंपियाड प्रश्न बैंक में ये प्रश्न दिए हैं और इन्हीं की तैयारी करना है और नेक्स्ट से इन्हीं से तैयारी आपको करना है। जो आपके नेक्स्ट के पेपर होंगे तो इन्हीं से पूछा जाएगा। फिर उसके बाद बुधवार तक हो गया। गुरुवार और शुक्रवार विषय क्या रहेगा, विज्ञान, विषय विज्ञान के रहेंगे। और उसके ओलंपियाड प्रश्न बैंक माध्यमिक स्तर की जो है कक्षा छठवीं विज्ञान प्रश्न क्रमांक तीन सौ सत्तावन, तीन सौ उनसठ, तीन सौ साठ, तीन सौ बासठ, तीन सौ तिरसठ, तीन सौ चौंसठ, तीन सौ पैंसठ, तीन सौ छियासठ, सड़सठ, तीन सौ अड़सठ, तीन सौ उनहत्तर, तीन सौ सत्तर, तीन सौ बहत्तर, तीन सौ चौहत्तर, तीन सौ छिहत्तर, तीन सौ सतहत्तर और तीन सौ अठहत्तर। ये प्रश्न आपको विज्ञान के रहेंगे सप्ताह तेरह के लिए। उसके बाद आपके अंतिम दिन रहेगा शनिवार। शनिवार में विषय रहेगा आपका सामाजिक विज्ञान। सामाजिक विज्ञान के जो प्रश्न रहेंगे ओलंपियाड अभ्यास के लिए कौन से रहेंगे, कक्षा तीसरी का पर्यावरण अध्ययन का एक सौ तेईस नंबर का प्रश्न, कक्षा चौथी का पर्यावरण अध्ययन का एक सौ अंठानवे, दो सौ दस, दो सौ पंद्रह, कक्षा पांचवी का पर्यावरण अध्ययन चार सौ चौबीस, चार सौ उन्यासी और चार सौ पचासी और कक्षा छठवीं सामाजिक विज्ञान का प्रश्न रहेंगे चार सौ चौबीस, चार सौ चालीस और चार सौ बासठ। तो इस प्रकार से ये आपके तेरहवें सप्ताह यानी कि आपके पूरे छः दिन के एक टाइम टेबल बना हुआ, इसके आधार पर बच्चों को तैयारी करना है, शिक्षकों को इसके आधार पर ही तैयारी करना है। इसके बाद चौदहवां सप्ताह आएगा। तो चलिए देखते हैं हम इस वीडियो के माध्यम से इस पूरे सप्ताह के विषय हिंदी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के जो प्रश्न है ओलंपियाड प्रश्न बैंक के, उन प्रश्नों को आपको बताएंगे।
देखिए पद्यांश चार सौ चौंसठ, पद्यांश चार सौ चौंसठ में निर्देश दिए हैं, निम्नलिखित सूचना को पढ़कर प्रश्न पढ़कर प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प पर गोला लगाइए। सूचना क्या है? पुस्तकालय कार्ड अपने साथ रखेंगे, फिर सभी बच्चे कक्षावार कतार से जाएंगे। फिर तीसरा पॉइंट है पुस्तकालय में शोर नहीं करेंगे। फिर चौथा पॉइंट है अपनी बारी का इंतजार करेंगे। इसी का पांचवा पॉइंट है पुस्तक मिलने पर शांति से बैठकर पढ़ेंगे, पुस्तक को सुरक्षित रखेंगे, समय समाप्त होने पर शिक्षक को पुस्तक वापस कर कतार में ही लौटेंगे। ये एक सूचना बनी हुई है और किसके आदेश अनुसार प्रधान अध्यापक शासकीय एकीकृत माध्यमिक विद्यालय जो भी विद्यालय। तो इस सूचना को आपको ध्यान से पढ़ना है और इसके आधार पर जो प्रश्न दिए प्रश्न को उत्तर देना है। तो हमने सूचना को पढ़ ली है। अब प्रश्न नंबर एक क्या कह रहा है, पुस्तकालय में प्रवेश के लिए क्या आवश्यक है? ए नंबर पुस्तक है, बी नंबर शिक्षक, सी नंबर पुस्तकालय कार्ड और डी नंबर सहपाठी। तो बताइए कि पुस्तकालय में प्रवेश के लिए आवश्यक है, चार ऑप्शन में से बताना है। तो पुस्तकालय कार्ड अपने साथ रखेंगे, तो इसमें इसका <clears throat> सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी नंबर का ऑप्शन, पुस्तकालय कार्ड। तो इसका सी नंबर का ऑप्शन सही होगा। प्रश्न नंबर दो, पुस्तकालय के अंदर क्या आवश्यक है? ए नंबर शोरगुल, बी नंबर शांति एवं अनुशासन, सी नंबर कुशासन और डी नंबर योगासन। ये चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि पुस्तकालय, पुस्तकालय जहाँ पे पुस्तक रखी होती हैं वहाँ पे उसके अंदर क्या आवश्यक है? शोरगुल, शांति एवं अनुशासन, कुशासन और योगासन। तो आप बताइए इसका सही आंसर क्या है, सोचो, आपको सोचने का समय दिए हैं। तो इसका सही आंसर आपका आ जाएगा बी नंबर, शांति एवं अनुशासन। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, पुस्तकालय शब्द में मूल शब्द क्या है? ए नंबर आलय, बी नंबर पुस्त, सी नंबर कालय और डी नंबर पुस्तक। तो पुस्तकालय शब्द में मूल शब्द पुस्तक धन आलय, पुस्तक धन आलय क्या बनेगा? पुस्तकालय। तो इसका डी नंबर का ऑप्शन सही होगा, पुस्तक। इसका मूल शब्द क्या आ गया? पुस्तक, यानी डी नंबर का ऑप्शन सही है। इसी का आपका चौथा प्रश्न है, सुरक्षित शब्द का विलोम शब्द बनाने के लिए आप इनमें से कौन सा शब्दांश जोड़ेंगे? इत, अ, आ, कु। तो इसका सही आंसर क्या होगा बताइए? सुरक्षित का विलोम शब्द क्या होता है ये आप पहले निकाल। तो सुरक्षित का अविलोम होता है असुरक्षित। तो इसमें कौन सा शब्द शब्दांश जोड़ेंगे? तो अ, तो इसका बी नंबर का ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, पुस्तकालय में शोर नहीं करना चाहिए वाक्य है, कैसा वाक्य है? पुस्तकालय में शोर नहीं करना चाहिए, इसमें एक इच्छावाचक है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर, इच्छावाचक। ये इस नकारात्मक नहीं होगा। ये कहते हैं कि पुस्तकालय में शोर मत करो तब वो नकारात्मक होता, लेकिन यहाँ पे कह रहा है पुस्तकालय में शोर नहीं करना चाहिए, ये इच्छावाचक है। तो ये आपका प्रश्न नंबर पाँच का उत्तर कंप्लीट हुआ और इसके साथ ही आपका पद्यांश चार सौ चौंसठ कंप्लीट हुआ। इसके बाद अगला प्रश्न है हिंदी का पद्यांश चार सौ उनहत्तर। आप इन प्रश्नों को एडगेट अभ्यास पुस्तिका में देख सकते हैं, जिन सॉरी एडगेट कह रहे हैं ओलंपियाड पुस्तिका में देख सकते हैं। जिन शिक्षकों को नहीं मिली है तो वह हमारे वीडियो के माध्यम से देख लें। जिन बच्चों को ये पुस्तकें नहीं मिली तो इस वीडियो के माध्यम से तैयारी कर सकते हैं। आप नेस की तैयारी के साथ साथ ओलंपियाड परीक्षा की तैयारी भी कर रहे हैं। चलिए तालिका को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प पर गोला लगाइए। कॉलम एक, कॉलम दो, कॉलम तीन, कॉलम चार। कॉलम एक में क्या दिया? जानवरों के नाम। कॉलम दो में दिया हमारी मदद कैसे करते हैं। कॉलम तीन में दिया है यह कहाँ रहते हैं और कॉलम चार, चार में उनकी विशेषताएं। चलिए कॉलम एक में जानवर का नाम हो गया गाय। गाय हमारी मदद कैसे करती है? दूध देती है, गोबर, ईंधन के काम आता है। और यह कहाँ रहती है? तो गौशाला में। और इसकी विशेषता क्या है? ये पालतू है, शांत स्वभाव, दूध बच्चों के लिए लाभकारी, ये इसकी विशेषता है। फिर दूसरा जानवर का नाम है कुत्ता।
और हमारी मदद कैसे करता है कुत्ता? घर की रखवाली करता है, पुलिस की मदद करता है। और यह कहाँ रहता है? घर या घर एवं आवास। और इसमें विशेषता क्या है? ये वफादार होता है, पालतू होता है, कई रंगों व कई आकार का होता है। फिर इसके बाद तीसरा जानवर है ऊँट। रेगिस्तान में परिवहन के काम आता है। हमारी मदद कैसे करता है? जो रेगिस्तान होता है उस रेगिस्तान में परिवहन आने, आने जाने का काम करता है। और ये कहाँ रहता है? रेगिस्तान में। विशेषता क्या है? रेगिस्तान का जहाज, लंबी गर्दन होती है, कई दिनों तक बिना पानी के रह सकता है, पालतू है। फिर इसके बाद अगला है घो, अगला जानवर घोड़ा, सवारी के काम आता है, कहाँ रहता है? अस्तबल में, पालतू है और तेज दौड़ता है। तो इस प्रकार से इस तालिका का हमने अध्ययन कर लिए। अब इस तालिका के आधार पर जो आगे प्रश्न दिन प्रश्न के उत्तर बताएंगे। जानवरों के घरों की बात किस कॉलम में बताई गई है? देखिए जानवरों के घरों की बात किस कॉलम में बताई गई, तो आप यहाँ पे जाएंगे और घरों की बात ये कहाँ रहते हैं, तो ये कॉलम तीन में बताई गई है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? प्रश्न नंबर एक का, तो इसका आ जाएगा तीसरे, कौन सा कॉलम आएगा? तीसरे कॉलम में। फिर प्रश्न नंबर दो, तालिका में दिए गए जानवरों में से कौन सा जानवर सर्वाहारी है? सर्वाहारी यानी जो मांस भी खाता है, जो शाकाहारी भी नहीं और मांसाहारी भी नहीं। सर्वाहारी कौन होगा? ए नंबर गाय, बी नंबर कुत्ता, सी नंबर ऊँट और डी नंबर घोड़ा। तो बताइए बच्चों सर्वाहारी कौन सा जानवर है यहाँ पे? तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर कुत्ता। अगला प्रश्न है, तालिका में दिए गए जानवरों की मुख्य विशेषता कौन सी है? हम देखते हैं ये तालिका में जो जानवरों की मुख्य विशेषता क्या है। एक हो गई ये गाय भी पालतू है, कुत्ता भी पालतू है, तुम्हारा ऊँट भी पालतू है, घोड़ा भी पालतू है। तो इसकी प्रमुख विशेषता क्या हो जाएगी? तो यहाँ पे आ जाएगा आपका चार ऑप्शन दिए, ए नंबर तेज दौड़ना, बी नंबर लंबी गर्दन, सी नंबर पालतू, डी, डी नंबर दूध देना। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर पालतू। अगला प्रश्न है, रेगिस्तान में कौन सा जानवर सहजता से चल सकेगा? ए नंबर घोड़ा, बी नंबर गाय, सी नंबर कुत्ता और डी नंबर ऊँट। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर ऊँट। नेक्स्ट प्रश्न है, तालिका में दिए गए जानवरों में से किसके सींग होते हैं? ए नंबर ऊँट, बी नंबर कुत्ता, सी नंबर गाय और डी नंबर घोड़ा। सभी को मालूम है कि ऊँट के सींग नहीं होते, कुत्ता का भी और घोड़ा, इन तीनों के सींग नहीं होते, लेकिन गाय के सींग होते हैं। तो इसका सी नंबर का ऑप्शन सही होगा। इस प्रकार बच्चों जो आपका सप्ताह तेरह का विषय हिन्दी के जो पद्यांश दो दिए थे, एक पद्यांश चार सौ चौंसठ, एक दूसरा पद्यांश चार सौ उनहत्तर के पाँच पाँच प्रश्नों के उत्तर आपको बताए, जिसकी तैयारी आपको करना है। इसके बाद आपका नेक्स्ट विषय आता है गणित। अगला विषय क्या है आपका? देखिए ये आपको अभी हमने किसकी बताया था, हिन्दी की तैयारी कर, कैसे करना, हिन्दी के जो प्रश्न थे वह बताए थे। अब इसके बाद आपको जो गणित है, गणित में के प्रश्न दिए गए हैं, किन किन प्रश्नों की तैयारी करना है ये, तो इसके आधार पर हम इस तालिका को तैयार किए हैं। मंगलवार बुधवार के लिए था। चलिए अब देखते हैं हम इसमें क्या है आपका गणित। गणित में कक्षा चौथी के प्रश्न क्रमांक छियासठ और उन्यासी आएगा, कक्षा पांचवी का प्रश्न क्रमांक अठारह, छत्तीस, चौंसठ, अठहत्तर, छियासी, चौरानवे और एक सौ बारह और कक्षा छठवीं का प्रश्न क्रमांक चालीस। अब इन प्रश्नों को आपको हल करके हम बताएंगे। चलिए इसका प्रश्न नंबर छियासठ, पहली घड़ी में दिखाए गए समय एवं दूसरी घड़ी में दिखाए गए समय में कितना अंतर है। देखिए पहली घड़ी में कितना बज रहा है, ये आपकी पहली घड़ी है नौ बज रहा है, और दूसरी घड़ी में कितना बज रहा है, डेढ़ बज रहा है। तो नौ के बाद आप दस, ग्यारह, बारह, एक, दस, ग्यारह, बारह, एक, कितने घंटे हो गए, चार घंटे। और डेढ़ बज रहा है तो साढ़े चार घंटे। चार घंटे को हम एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, तो चार घंटे में कितने मिनट होंगे, चार सौ नौ छः चौके दो सौ चालीस, और आधा घंटे में कितने मिनट होंगे? तीस। तो इसको जोड़ दीजिए, दो सौ चालीस में तीस जोड़े दो सौ सत्तर। तो इस प्रकार से यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? A number 240 minute, B number 240 second, C number 270 minute और डी नंबर 280 सेकंड। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका प्रश्न नंबर छियासठ का सी नंबर 270, क्योंकि यहाँ पे नौ बज रहा है और यहाँ डेढ़ बज रहा है। हम नौ बजे से डेढ़ बजे तक जाने के लिए हमें कितने साढ़े चार घंटे लगेंगे और साढ़े चार घंटे को हमको कायम बदल देना है मिनट में। एक घंटे में साठ मिनट होते हैं तो चार घंटे में कितने मिनट हो गए आपके दो सौ चालीस और आधे घंटे में तीस मिनट, दो सौ चालीस में तीस जोड़े कितना हो गया दो सौ सत्तर मिनट। इस प्रकार से आप इस प्रश्न को हल करेंगे। नेक्स्ट अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्यासी, अनस रिक्शों से एक दिन में कुल एक हज़ार पचास रुपये कमाता है। एक दिन में कितने कमाता है? एक हज़ार पचास रुपये, और एक रिक्शे से उसे सत्तर रुपये मिलते हैं, तो उसके पास कुल कितने रिक्शे हैं? तो आपको कुछ नहीं करना बच्चों, यहाँ पे आपको एक हज़ार पचास जो दिया है ये आपका एक हज़ार पचास में सत्तर का भाग दे दीजिए। एक शून्य से एक शून्य कटा, सात एकम सात, बच गया कितना? तीन सात पना पैंतीस। कितने रिक्शे हैं उसके पास? पंद्रह। तो यहाँ पे पंद्रह दिया है कि देखिए चार ऑप्शन में, ए नंबर बीस, बी नंबर पच्चीस, सी नंबर पंद्रह और डी नंबर दस। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर पंद्रह। ये आपका प्रश्न नंबर उन्यासी कंप्लीट हुआ। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर अठारह, और ये प्रश्न नंबर अठारह कौन सी कक्षा के से, कक्षा पाँच के का है और किससे हम बता रहे हैं? ओलंपियाड प्रश्न बैंक के ही, और जो राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा प्रश्न बना बताया गया है कि इन प्रश्नों का ही अभ्यास कक्षा में कराना है और ये तेरहवें सप्ताह का अभ्यास है। और इसी प्रकार चौदह और एक से लेके हम जितने भी आपके सप्ताह हैं जब तक नेक्स्ट के लिए आपके नवंबर तक, तो सभी सप्ताहों की तैयारी हम कराएंगे। आप यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट की तैयारी आसानी से कर लें। नेक्स्ट की तैयारी हो जाएगी, ओलंपियाड की तैयारी हो जाएगी और आपके कॉम्पिटिशन एग्जामों की भी तैयारी हो जाएगी। चलिए प्रश्न नंबर अठारह, राजू के सब्जियों के खेत में नौ बराबर हिस्से हैं, वह अपने खेत के कितने हिस्से में पालक उगा रहा है? तो देखिए यहाँ पालक कितने हिस्से में उगा रहा है वो निकालना है हमें। तो तीन खेत सब्जी खेत में नौ बराबर हिस्से हैं, देखो ये एक दो ये नौ, पालक कितने हिस्से में दो, तो कुल हिस्से कितने हैं नौ, कुल हिस्से कितने हैं नौ, और पालक कितने हिस्से में लगी दो, तो दो बटे नौ, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर दो बटे नौ। अब आपका नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न क्रमांक छत्तीस। प्रश्न क्रमांक छत्तीस क्या है? किस घड़ी में दो सुइयों का की बीच का बना कोण समकोण बरा, के बराबर है? देखिए आपके ये चार घड़ी बनी हुई है, चार घड़ी में आपको बताना है किस घड़ी में दो सुइयों के बीच का बीच बना कोण समकोण के बराबर है। तो देख सकते हैं समकोण यानी कितने अंश का होता है, नब्बे अंश का होता है, और नब्बे अंश का कोण कहाँ किस घड़ी पे बन रहा है आप देखिए, ए नंबर की, बी नंबर की, सी नंबर की और डी नंबर की, ये चार घड़ी दी हुई है। ये चार घड़ी में बताना है आपको कि किस पे नब्बे अंश का कोण दो सुइयों के बीच बन रहा है के बराबर है। तो देखिए ये आपका ए नंबर में देखिए ये नौ पे और ये बारह पे सुई है, और ये यहाँ पे एक सुई दस पे, एक सुई तीन पे, एक सुई छः पे है, एक सुई ग्यारह पे है, और इस प्रकार से यहाँ पे ये भी। तो यहाँ पे आपका जो ए नंबर का ऑप्शन है इसमें जो ये सही होगा, ये दो सुइयों के बीच बना कोण समकोण के बराबर है, तो इसका ए नंबर का ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है आपका, आ, खाली बॉक्स में आने वाली संख्या कौन सी है? जैसे एक, एक के बाद तीन, एक एक का तीन गुना तीन, तीन का तीन गुना नौ, तीन का नौ, नौ थ्री सत्ताईस, तीन गुना करते चलना है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस दिया इक्यासी, तो आपका इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ए नंबर सत्ताईस। अगला प्रश्न है, दिए गए पैटर्न की अगली आकृति क्या होगी। देखिए ये त्रिभुज तीन त्रिकोण कैसा बना है, ऊपर की ओर है, फिर इसको हमने ऐसा घुमाया तो ऐसा तिरछा हुआ, फिर ऐसा घुमा तो ये नीचे की ओर आया, और जब ये घूमेगा तो किस साइड जाएगा, इस साइड जाएगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, दिए गए नेट से बनने वाली त्रिआयामी आकार कौन सा है। ये जो आपका नेट है इससे बनने वाली त्रिआयामी आकार कौन सा है, ए नंबर आयत, बी नंबर वृत्त, सी नंबर बेलन और डी नंबर घनाभ। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका प्रश्न नंबर छियासी का सही आंसर क्या होगा, इसका सी नंबर का ऑप्शन बेलन। तो कौन सी आकृति त्रिआयामी आकार कौन सा है, तो ये बेलन का है। इसके बाद प्रश्न नंबर तिरानवे, एक सेंटीमीटर भुजा वाले वर्गाकार डाक टिकट का क्षेत्रफल कितना होगा। भुजा कितनी है, एक सेंटीमीटर है, और क्या वर्गाकार है, वर्ग का क्षेत्रफल आपको बताना है। तो वर्ग का क्षेत्रफल ने भुजा गुणित भुजा, भुजा का भुजा में गुणा कर दिए तो आपको मालूम हो जाएगा। तो एक सेंटीमीटर भुजा है तो एक का एक में गुणा किए तो एक वर्ग सेंटीमीटर, तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर एक वर्ग सेंटीमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, निम्न पैटर्न को ध्यान से देखकर अगला पद बताइए। ये बीस ए, पच्चीस बी, तीस सी, पैंतीस डी, कितने कितने का अंतर आ रहा है, यहाँ पे पाँच पाँच का अंतर आ रहा है। तो पैंतीस के बाद क्या आ जाएगा चालीस, और जो आपकी एबीसीडी अल्फाबेट है, अल्फाबेट के आधार पर डी के बाद क्या आता है ई, तो चालीस ई, तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा आपका सी नंबर का चालीस ई। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चालीस, बीस, पच्चीस और तीस से विभाज्य तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या है। तो आप यहाँ देखेंगे, आप इनको विभाज्य करके देखेंगे तो सबसे छोटी संख्या बीस, पच्चीस और तीस से तीन सौ विभाजित होती है और छः सौ भी, लेकिन इसमें सबसे छोटी संख्या कौन सी तीन अंकों की, तो ये आ जाएगा आपका बी नंबर का तीन सौ, तो इसका बी नंबर का ऑप्शन सही है। इसके बाद बच्चों ये आपका जो गणित के प्रश्न थे आपके कक्षा चौथी, पांचवी और छठवीं से संबंधित जो ओलंपियाड प्रश्न बैंक के थे वो प्रश्नों के उत्तर आपको हमने बताए जो सप्ताह तेरह के लिए थे। अब इसके बाद आपका वही सप्ताह तेरह का दिन कौन सा रहेगा, गुरुवार और शुक्रवार, विषय क्या रहेगा, विज्ञान। और आपको ये भी बता दें कि आपको जो ओलंपियाड नेस कक्षा छठवीं की तैयारी प्रथम और द्वितीय कालखंड में ही कराना है। तो ओलंपियाड प्रश्न बैंक माध्यमिक स्तर कक्षा छठवीं विज्ञान के प्रश्न है तीन सौ सत्तावन से ये आपको दिए गए प्रश्न आप देख सकते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर आपको हम बताएंगे। यदि आपका ओलंपियाड बुक नहीं है, शिक्षकों के पास नहीं है, बच्चों के पास नहीं है, तो आप इससे नोट करके तैयारी कर सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर तीन सौ सत्तावन, अंकुरित बीजों में अधिक मात्रा होती है, तो यहाँ पे A number protein, B number वसा, सी नंबर कार्बोहाइड्रेट और डी नंबर जल। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर प्रोटीन। किसकी मात्रा अधिक होती है, अंकुरित बीजों में अधिक मात्रा होती है किसकी होती है, प्रोटीन की। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ उनसठ, किसी पदार्थ के विलयन को गर्म करने से उसकी विलेयता पर निम्नलिखित में से क्या प्रभाव पड़ता है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा ए नंबर, जो उसकी विलेयता कैसी हो जाती है, बढ़ती है, तो इसका ए नंबर का ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका तीन सौ साठ, पुष्प के विभिन्न भागों में निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित है, बाह्य दल, पंखुड़ी, पुंकेसर, मूलाकुंसर, स्त्रीकेसर, ये पांच आपको नाम दिए हैं। तो आपको यहाँ पांचों में से ये ये A number, B number, C number, D number, ये ऑप्शन तीन ऑप्शनों को सही आंसर बताना है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर आ जाएगा आपका सी नंबर, केवल बाह्यदलन, पंखुड़ी, पुंकेसर और स्त्री केसर, ये चार सम्मिलित होते हैं। तो इसका सी नंबर का ऑप्शन सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ बासठ, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ए नंबर पत्तियों का प्रकाश और हरे वर्णक की उपस्थिति में अपना भोजन बनाना, बी नंबर कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग, सी नंबर ऑक्सीजन निष्कासित करना, डी नंबर उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका तीन सौ बासठ का? तो इसका डी नंबर आ जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सी संधि सभी दिशाओं में घूम सकती है? A number hinge, C number धुराग्र, सी नंबर कंदुक खलिका संधि और डी नंबर अचल। तो बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर कंदुक खलिका संधि। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ चौंसठ, वह कौन सा तंत्र है जो शरीर के आंतरिक अंगों की सुरक्षा एवं शरीर को दृढ़ता प्रदान करता है? ए नंबर पाचन तंत्र, बी नंबर उत्सर्जन तंत्र, सी नंबर कंकाल तंत्र, डी नंबर तंत्रिका तंत्र। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर कंकाल तंत्र। अगला प्रश्न है, सही मिलान करिए। कॉलम एक और कॉलम दो दिए। कॉलम एक में ये दिया ऊपरी ऊपरी जबड़ा, पसलियाँ, मछली, अंचल, और कॉलम दो में दिया है बाहरी कंकाल, धारा रेखी शरीर, अचल संधि, हृदय की सुरक्षा। अब इनको आपको मिलान करना है कि सही आंसर क्या होगा। तो इसके चार ऑप्शन इधर आगे दिए हुए हैं, देखिए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका प्रश्न नंबर कौन सा है आपका? प्रश्न नंबर तीन सौ पैंसठ का सही आंसर आपका आ जाएगा बी नंबर, यानी पहले का तीसरा, दूसरे का चौथा, सी का दूसरा और डी का पहला। तो आपका ए नंबर का मिलान किससे कर देंगे? तीसरे नंबर से कॉलम बी के तीसरे नंबर से बी का कॉलम चौथे से मिलान करेंगे, सी का दूसरे से और डी का पहले से। इसका डी नंबर, बी नंबर का ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ छियासठ, मानव शरीर की वह संरचना जो आमाशय के नीचे पाए जाने वाले विभिन्न अंगों की रक्षा करता है, कूल्हे का वह हिस्सा है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर श्रोणी अस्थियां। प्रश्न नंबर तीन सौ छियासठ का सही आंसर सी नंबर श्रोणी अस्थियां। अगला प्रश्न है आपका तीन, ठंडे प्रदेशों में रहने वाले जीवों की सुरक्षा के लिए क्या अनुकूलता नहीं पाई जाती? ए नंबर, वो सॉरी, पहला, दूसरा और तीन दिए, पतली त्वचा, मोटी त्वचा और तीसरा त्वचा के नीचे मोटी बसा का आवरण। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए नंबर केवल पहला, यानी पतली त्वचा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ अड़सठ, कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? यहाँ पे आपको बताना है कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है। ऊँट मरुस्थल में तो ये सुमेलित है, रोगाणु हवा से फैलते हैं ये भी सुमेलित है, ध्रुवीय भालू बर्फ में रहते हैं ये भी सुमेलित है, लेकिन वैन जो नदी में नहीं रहती ये सुमेलित नहीं, तो इसका डी नंबर का ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ उनहत्तर, एक कमरे की खिड़की जिससे सूर्य का प्रकाश आता है उसके पास एक पौधे का गमला रखा है, कुछ दिनों तक पौधों को नियमित जल दिया गया तो उस पौधे में वृद्धि किस प्रकार होगी? ए नंबर सीधी होगी, बी नंबर प्रकाश की दिशा की ओर होगी, सी नंबर वृद्धि नहीं होगी और डी नंबर प्रकाश के विपरीत दिशा की ओर होगी। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर प्रकाश की दिशा की ओर होगी। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ सत्तर, विद्युत परिपथ सही होने पर भी बल्ब प्रदीप्त नहीं हो रहा है तो क्या संभावना हो सकती है? ए नंबर सेल खराब होगा, बी नंबर फिलामेंट का टुकड़ा टूटना, सी नंबर और ती, तीसरा नंबर कुंजी का बंद होना। इसके ऑप्शन दिए चार ऑप्शन, ए नंबर दिया केवल पहला, बी नंबर केवल दो, केवल सी नंबर केवल तीन और डी नंबर एक दो तीनों सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर एक दो तीन सभी सही हैं। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ बहत्तर, किन परिस्थितियों में चुंबक का चुंबक तत्व नष्ट नहीं होता? ए नंबर गर्म करने पर, बी नंबर पीटने पर, सी नंबर ऊंचाई से गिराने पर और डी नंबर दो भागों में टूटने पर। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर दो भागों में टूटने पर। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ चौहत्तर, परेड में सिपाहियों के मार्च पास्ट की गति होती होगी। ए नंबर वर्तुल गति, बी नंबर आवृत गति, सी नंबर सरल रेखी गति और डी नंबर वृत्तीय गति। तो बताइए बच्चों प्रश्न क्या है आपका, परेड में सिपाहियों की मार्च पास्ट की गति होगी, कैसी होगी? तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका सी नंबर सरल रेखी गति। अगला प्रश्न है, छाया की आवृत्ति निर्भर करती है। यहाँ तीन चीज़ दिया, वस्तु का आकार, दूसरा है प्रकाश स्रोत की स्थिति, तीसरा प्रकाश स्रोत का रंग। तो इसमें ए नंबर में दिया है केवल एक एवं दो, बी नंबर में केवल दो तीन, सी नंबर केवल एक एवं तीन और डी नंबर एक दो तीन सभी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर एक दो तीन सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन सा समूह विद्युत का अच्छा चालक है? ए नंबर ग्रेफाइट लकड़ी रबड़, बी नंबर रबड़ कौच लकड़ी, सी नंबर शुद्ध जल लकड़ी और चांदी और डी नंबर तांबा लोहा चांदी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर तांबा लोहा चांदी। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर तीन सौ अठहत्तर, पत्तियों के हरे रंग के का, के होने का कारण है। A number cytoplasm, B number chlorophyll, C number haemoglobin और डी नंबर न्यूक्लियोप्लाज्म। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर क्लोरोफिल। इस प्रकार से बच्चों आपके जो विज्ञान के प्रश्न थे किसके एनएस के सप्ताह तेरह के वह कंप्लीट हुए। इसके बाद आपके सप्ताह तेरह के किसके विषय सामाजिक विज्ञान के आ जाएंगे। सामाजिक विज्ञान इस दिन शनिवार रहेगा, जो कितनी तारीख रहेगी आपको शनिवार को अट्ठाईस तारीख को। तो आपको नेक्स्ट पे तैयारी करना है और प्रथम और द्वितीय कालखंड में इसकी तैयारी कराना है। और किस किस कक्षा के प्रश्नों को आपको लेना है, कक्षा तीन का पर्यावरण एक सौ तेईस, कक्षा चार का पर्यावरण अध्ययन एक सौ अंठानवे, दो सौ दस और दो सौ पंद्रह, कक्षा पाँचवीं पर्यावरण अध्ययन चार सौ चौबीस, चार सौ उन्यासी और चार सौ पचासी और कक्षा छठवीं सामाजिक विज्ञान चार सौ चौबीस, चार सौ चालीस और चार सौ बासठ। इन प्रश्नों को इस सप्ताह में आपको सम्मिलित करना है और ये आपके अट्ठाईस तारीख को होगा। तो चलिए प्रश्न देखते हैं। सोलापुर प्राथमिक विद्यालय के कक्षा पाँच की लड़कियों के साल भर के क्रिकेट मैचों में चार लड़कियों के द्वारा लिए गए विकेटों को ग्राफ के रूप में दिया गया है। देखिए ग्राफ देखिए, राधिका कोल ने कितने विकेट लिए तीस, गरिमा पाठक पाटकर ने कितने लिए दस, दीपिका ने कितने विकेट लिए चालीस और अर्चना ने कितने विकेट लिए है बीस। अब यहाँ पे आपका प्रश्न नंबर एक सौ तेईस क्या दिया है, सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली खिलाड़ी है। A number Radhika Kol, B number Garima Patkar, C number Archana और डी नंबर दीपिका। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दीपिका ने सबसे अधिक विकेट ली, तो इसका डी नंबर का ऑप्शन सही होगा, दीपिका। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर एक सौ अंठानवे, जब रेलगाड़ी तेज गति से चलती है तो बाहर की वस्तुएं किस प्रकार दिखाई देती हैं? ए नंबर घूमती हुई, बी नंबर उड़ती हुई, सी नंबर विपरीत दिशा में दौड़ती हुई, डी नंबर ट्रेन की दिशा में चलती। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका सी नंबर विपरीत दिशा में दौड़ती हुई। नेक्स्ट प्रश्न है, फेरी एक संसाधन है। ए नंबर वायु परिवहन, बी नंबर जल परिवहन, सी नंबर भूमि परिवहन और डी नंबर मरुस्थलीय परिवहन। तो इसका सही आंसर क्या होगा आप बताइए। तो इसका सही आंसर आ जाएगा बी नंबर जल परिवहन। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो सौ पंद्रह, बाल विवाह अधिनियम के अनुसार लड़की की विवाह की आयु निश्चित की गई है। ए नंबर बीस वर्ष, बी नंबर पंद्रह वर्ष, सी नंबर इक्कीस वर्ष और डी नंबर अठारह वर्ष। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी नंबर अठारह वर्ष। नेक्स्ट प्रश्न है, ऐसी चीज़ जिसे बिना पकाए तैयार कर सकते हैं, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ए नंबर आलू की सब्जी, बी नंबर नींबू की शिकंजी, सी नंबर चावल और डी नंबर पराठा। तो इसका सही आंसर आएगा बी नंबर नींबू की शिकंजी। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चार सौ उन्यासी। नीचे दिए गए मानचित्र को ध्यान से देखिए और प्रश्न को उत्तर दीजिए। ये मानचित्र दिख रहा है, ये शासकीय माध्यमिक शाला है, ये डाकघर है, ये अस्पताल है और ये एसबीआई बैंक है और ये पहली का घर है। अब इस मानचित्र के आधार पर जो प्रश्न दिया है इसका उत्तर बताना है आपको। पहली को अपनी सहेली को एक लेटर भेजना है तो पहली लेटर पोस्ट करने के लिए के लिए घर से डाकघर के लिए किस दिशा में जाएगी? देखिए पहली का घर ये है तो ये ऊपर की कौन सी दिशा है? उत्तर, और नीचे क्या है? दक्षिण। और डाकघर कौन सी दिशा में है आप देख सकते हैं, क्योंकि पहली कहाँ जाना है, लेटर भेजना है, तो पहली लेटर पोस्ट करने के लिए घर से डाकघर के लिए किस दिशा में जाएगी? तो ये आप नीचे की दिशा कौन सी है? दक्षिण दिशा में जाएगा। तो इसका सी नंबर का ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चार सौ पचासी, दो बूंद जिंदगी की यह स्लोगन किस रोग के इलाज के लिए जाना जाता है? ए नंबर चेचक, बी नंबर हैजा, सी नंबर पोलियो और डी नंबर कोरोना। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर पोलियो। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चार सौ चौबीस, किस ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह के नाम से के नाम से जाना जाता है? ए नंबर बृहस्पति, बी नंबर बुध, सी नंबर शनि और डी नंबर शुक्र। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका डी नंबर शुक्र। शुक्र ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है, तो इसका डी नंबर का ऑप्शन सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चार सौ चालीस, दो हज़ार बीस एक लीप वर्ष था तो अगली लीप वर्ष होगा। देखिए हर चार वर्ष के बाद लीप वर्ष होता है। जब 2020 एक लीप वर्ष था तो अगला लीप वर्ष का भाग आएगा 2024 में, तो इसका सही आंसर आपका आ जाएगा बी नंबर 2024। नेक्स्ट प्रश्न है, एक लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? तो बताइए एक लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन सौ छियासठ दिन। एक वर्ष में कितने? तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, तो एक लीप वर्ष में कितने दिन होंगे? तीन सौ छियासठ दिन। फिर नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर चार सौ बासठ, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। तो विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप है। तो सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा होगा? तो इसका सी नंबर का ऑप्शन आएगा ऑस्ट्रेलिया। विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। और यदि आपसे प्रश्न में पूछ लिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, तो आप बता देंगे एशिया महाद्वीप। फिर इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, अंतिम, इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, तेरहवां सप्ताह का अंतिम प्रश्न है। भारत के प्रायद्वीप पठार की आकृति है। ए नंबर वर्गाकार, बी नंबर आयताकार, सी नंबर त्रिभुजाकार और डी नंबर वृत्ताकार। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर त्रिभुजाकार। इस प्रकार बच्चों आपका जो नेक्स्ट परीक्षा, नेक्स्ट की तैयारी अभ्यास प्रश्न है तेरहवां सप्ताह, विषय क्या था आपका? हिंदी, गणित, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान के जो राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा जो प्रश्न क्रमांक बताया गया तो उन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको हमने इस वीडियो के माध्यम से बताए। यदि आपको हमारे द्वारा जो प्रश्न के उत्तर बताए गए ये अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस वीडियो को अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।